हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल गौरव व्यास में। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर लेकर आया हूँ और वो खबर ये है कि आप अपने किसी भी नेटवर्क के नंबर से, चाहे वो एयरटेल हो, जियो हो, वोडाफोन हो, आइडिया हो, किसी भी नंबर से कॉल करके एयरसेल के UPC कोड और पोर्टिंग कोड को जनरेट कर सकते हैं, उसको मंगा सकते हैं किसी भी अपने पर्टिकुलर नंबर से। तो दोस्तों, आप ये वीडियो पूरा देखें, मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे घर बैठे पोर्टिंग कोड मंगा सकते हैं किसी भी कंपनी के नंबर से कॉल करके। तो दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों, मुझे आज एक नंबर मिला है जहां पर एयरसेल कस्टमर कॉल कर सकते हैं, वो भी किसी भी नंबर से, और वो अपना UPC कोड जनरेट कर सकते हैं। तो बताता हूं कैसे। आप एक पेन कॉपी लीजिए और उसमें नंबर लिख लीजिए, ठीक है। नंबर है nine eight four one zero one two three four five. दोस्तों, मैं ये नंबर डिस्क्रिप्शन में भी डाल रहा हूँ, आप वहाँ से लिख लीजिएगा। तो आइए दोस्तों, मैं बताता हूँ आपको सबसे पहले करना क्या है। आप इस नंबर पे कॉल करना, अपने किसी भी नंबर से इस नंबर पे कॉल करोगे तो सबसे पहले आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, हिंदी या इंग्लिश, जैसा आप उचित समझें। फिर आपको कहा जाएगा कि क्या आप UPC कोड जनरेट करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको अपना 10 नंबर का मोबाइल डिजिट एयरसेल वाला उसे टाइप करना है। फिर नंबर को कंफर्म करना है, वो आपको नंबर सुनाएगा, उसे एक दबा के कंफर्म करना है कि ये नंबर आपका है या नहीं। दोस्तों, उसके बाद आपको करना ये है कि आपके एयरसेल का जो सिम कार्ड है, जिसका आप पोर्टिंग नंबर लेना चाहते हो, उस सिम को घुमा लेना। उसके पीछे के साइड में 19 या 20 डिजिट का एक नंबर लिखा होगा, उस नंबर के लास्ट के 5 डिजिट आपको एंटर करना है। फिर वो बताएगा आपको आपका डिजिट नंबर, फिर इसको भी कंफर्म करना है, ठीक है। अच्छे से सुन के इसको भी कंफर्म करना है एक दबा के। तो दोस्तों, एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि एक बात का आप ध्यान रखना है कि आप जिस नंबर पे कॉल कर रहे हैं ना, उस पर बहुत सारे कॉल लोग एक साथ कर रहे हैं, तो हो सकता है आपका नंबर एक बार में लगे नहीं, इसलिए 2-3 बार ट्राई कर, करना, आपका कॉल कनेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, कॉल कनेक्ट होते ही फिर आपको ये सभी प्रोसेस वहाँ पे करनी है। फिर आपको आपका UPC कोड मिल जाएगा, आप उसे नोट करके और अपने आधार कार्ड का नंबर लेकर किसी भी ऑपरेटर के पास, चाहे वो जियो का हो, एयरटेल का हो या वोडाफोन हो, उसके पास जाके आप अपना सिम पोर्ट करवा सकते हैं। और आपका जो बैलेंस है, जो पुरानी सिम में था, वो भी आपकी नई सिम में ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो दोस्तों, इस, इस इन्फॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा आगे से आगे शेयर करो और सबकी हेल्प करो, और मेरे इस वीडियो को लाइक करो अगर पसंद आया तो। और अगर कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपको वहाँ रिप्लाई करूँगा। और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो पे। अगर कोई परेशानी हो तो आप है ना, ना मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताइए, मैं आपको तरीका बता दूंगा। Okay friends, bye, take care.